प्यारे बच्चों, क्लास एट्थ की मैथ्स की क्लास में एक बार फिर से स्वागत है बच्चों। और इसके पहले की वीडियो क्लासेस में, जस्ट पहले की वीडियो क्लासेस में अभ्यास फाइव सी जो है इसके प्रश्नों को हमने हल कर लिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट क्लास एट्थ मैथ्स की प्लेलिस्ट बनी हुई है बच्चों, उसमें वीडियो क्रम से डले हुए हैं, तो उसमें आप देख करके फिर आगे अपना काम कंप्लीट कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। आज हमें हल करना है अभ्यास फाइव डी। तो यहाँ पर इसमें हम क्या पढ़ेंगे उसकी हम चर्चा कर लेते हैं, समझ लेते हैं। तो यहाँ पर जो व्यंजक होंगे आपके वो A square minus two A B plus B square के रूप के होंगे और इनका हमें गुणनखंड ज्ञात करना होगा। समझ रहे हैं बच्चों? तो ये जो दिया गया है एक तरीके से एक फार्मूला है जो कि आपको याद होगा, A square minus two A B plus B square बराबर होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर जो है हम दो मेथड से ज्ञात कर सकते हैं इनका गुणनखंड। पहली जो विधि है वो है आपकी सर्वसमिका का प्रयोग करके, यानी हम फार्मूले का यूज़ करके डायरेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए फार्मूले का यूज़ करके, यानी ए माइनस बी का स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका फार्मूला हो गया, इसको हम जो है यूज़ करके डायरेक्ट जो है हम इसका गुणनखंड ज्ञात कर सकते हैं। दूसरा मेथड है आपका, जो दूसरी विधि है वो है आपका समूह बना करके। तो जिस तरीके से इसके पहले फाइव सी के प्रश्नों को हमने हल किया था समूह बना करके, उस तरीके से भी हम हल कर सकते हैं। जैसे आपके पास दिया है square minus two A B plus B square, तो यहाँ आप माइनस टू ए बी को minus A B minus A B के रूप में तोड़ेंगे। अब यहाँ पर देखिए इस इन दोनों पदों में ए का कॉमन आ रहा है तो ए हमने कॉमन ले लिया, बचा हमारे पास में एक ए और एक बी, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर हम माइनस कॉमन ले लेंगे और यहाँ इन दोनों पदों में बी कॉमन दिख रहा है तो यहाँ पर हम बी जो है वो कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए बी हमने कॉमन ले लिया है, तो यहाँ पर माइनस बी जब हमने कॉमन लिया तो यहाँ पर क्या बचा, ए बचा, और चूंकि माइनस कॉमन लिया है तो यहाँ पर केवल एक माइनस बी बचा। तो इस प्रकार से अब यहाँ इन दोनों पदों में देखेंगे तो यहाँ A minus B, A minus B दोनों में है, इसको हम कॉमन ले लेंगे तो क्या आ जाएगा, ए माइनस बी हमने कॉमन ले लिया, बचा ए और यहाँ माइनस और ये बी। तो इस प्रकार से यहाँ ए माइनस बी का स्क्वायर आ गया। तो इस प्रकार से जो है हमारे पास में गुणनखंड ज्ञात करने की दो विधियां हो गई। ज़्यादा सरल विधि बच्चों फार्मूला वाली है, इसलिए हम फार्मूला लगा करके आसानी से जो है वो गुणनखंड ज्ञात कर लेंगे। आइए बढ़ते हैं प्रश्नावली की ओर। तो यहाँ पर देखिए अभ्यास फाइव डी जो है इसके प्रश्न में पहला प्रश्न दिया गया है कि निम्नांकित व्यंजकों में A square minus two A B plus B square plus B square इस प्रकार के व्यंजकों को हमें छांट करके लिखना है। तो जैसे फाइव सी में हमने देखा था बच्चों, उसको उस रूप में लिखेंगे और देखेंगे कि ये इसके बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और अगर बराबर आ रहा है तो उस प्रकार का व्यंजक होगा, अगर नहीं बराबर आ रहा है तो व्यंजक उस प्रकार का नहीं है, इस प्रकार का नहीं होगा। चलिए आइए देखते हैं, पहला प्रश्न हल करते हैं।
यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न जो ये दिया गया है, इसमें सबसे पहले हम देखेंगे 81 किसका स्क्वायर है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले हम फार्मूला लिख लेते हैं, ए माइनस बी का स्क्वायर या ए स्क्वायर, ठीक है, A square minus two A B और प्लस बी स्क्वायर, इसको जो है हमें करना है और इसका फार्मूला है सॉरी ए माइनस बी का स्क्वायर, ठीक, ये आपका फार्मूला है। तो इस ये चीज़ हमें दी हुई है, ठीक, और हमें ये आंसर आएगा। अब यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले देखेंगे ए स्क्वायर, यानी ये एटी वन ए स्क्वायर किसका स्क्वायर है, तो नौ नौ इक्यासी होता है, यानी नाइन ए का अगर हम होल स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पर एटी वन ए स्क्वायर आ जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखिए plus B square, sixteen B square किसका बी स्क्वायर है, सिक्सटीन जो है फोर का है और फोर बी का अगर हम होल स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पर सिक्सटीन बी स्क्वायर प्राप्त हो जाएगा। समझ में आ रहा है बच्चों? अब यहाँ पर देखिए माइनस का चिन्ह लगा तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे और माइनस टू ए बी, तो माइनस टू ए की वैल्यू क्या है नाइन ए और बी की वैल्यू क्या दी हुई है आपकी फोर बी, फोर बी। अब ये देखिए इसको मल्टीप्लाई करने पर क्या हमें ये प्राप्त हो रहा है, तो यहाँ पर देखिए नौ चौको छत्तीस और छत्तीस गुणे दो करिए तो छत्तीस गुणे दो करेंगे आप तो छत्तीस थर्टी सिक्स गुणे दो करके देख लीजिए, छः दूनी बारह की दो, हाथ क्या एक, तीन दूनी छः एक सात बहत्तर, यानी बहत्तर आ जा रहा है, यानी twelve seventy two A B आ जा रहा है, यानी ये इसके क्या हो जाएगा बराबर है। यानी कि यहाँ पर हम इसको ये जो आपका दिया गया है इस प्रकार का व्यंजक है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख दीजिएगा अतः दिया गया व्यंजक, यहाँ पर ये चीज़ इसके बराबर आ रही है, इसका मतलब है कि ये इस रूप का व्यंजक है। अगर नहीं आ रही है बच्चों तो इस रूप का व्यंजक नहीं होगा। अतः दिया गया व्यंजक A square minus two A B plus B square के प्रकार का प्रकार का है, के प्रकार का है, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसका आ, इस तरीके से आपको इसके प्रश्नों को हल करना है। अब आगे देखते हैं बच्चों, इसी का ये इसी तरीके से इसके सवाल हैं सारे। इसमें एक एक प्रश्न और हम कर, हल कर लेते हैं। पहला हमने किया और तीसरा देख लेते हैं और दूसरा और चौथा आपका होमवर्क हो जाएगा। तो ज़रूर है कि आपको ज़रूर बन जाएंगे इस तरह के प्रश्न आसानी से। तो यहाँ पर चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं किस तरीके से हमें हल करना है। तीसरा प्रश्न है twenty five x square minus ten x y plus nine. अब यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे बच्चों, ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर में देखेंगे ये किसका स्क्वायर है। तो यहाँ पच्चीस पाँच का स्क्वायर है, यहाँ फाइव एक्स का होल स्क्वायर कर देंगे तो आपके पास में ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर आ गया। प्लस यहाँ पर नाइन दिया है तो नाइन किसका स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर है, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस टू ए की वैल्यू क्या है आपके पास में फाइव एक्स है और बी की वैल्यू क्या है थ्री। अब इसको देखिए तुलना कीजिए कि इसका मल्टीप्लाई करने पर ये आ रहा है क्या, तो यहाँ पाँच दूनी दस, दस गुणे तीस, तीन करेंगे तो दस तीन तीस हो गया, यानी ये इसके बराबर नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर जो हमने बराबर का चिन्ह लगाया इसको डज not equal to कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसके बराबर नहीं है, क्यों, यहाँ पर इसके आगे भी लिख सकते हैं बच्चों कि यहाँ फाइव एक्स स्क्वायर फाइव एक्स का होल स्क्वायर और माइनस पाँच दूनी दस दस गुणे तीन यानी थर्टी एक्स आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे प्लस यहाँ पे नाइन दिया हुआ है तो यहाँ पर जो है वो थ्री का स्क्वायर आ रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास में अगर ये दिया होता प्रश्न में तो दिए गया व्यंजक इस प्रकार का होता, लेकिन नहीं दिया गया है, ये अलग है। यहाँ पर डज not equal to का चिन्ह लगा दीजिए, अतः दिया गया व्यंजक, दिया गया व्यंजक A square minus two A B plus B square के प्रकार का नहीं है, के प्रकार का प्रकार का नहीं है, ठीक है, नहीं है। ये आपका आंसर हो गया। इसी तरीके से बच्चों इसके प्रश्नों को हल करना है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए बच्चों सेकंड जो प्रश्न दिया गया है वो है आपका निम्नांकित के गुणनखंड कीजिए। यहाँ पर आपको गुणनखंड करना है, तो यहाँ पर देखिए जो प्रश्न दिए गए हैं उनका गुणनखंड करना है। तो यहाँ पर जब हमने चैप्टर स्टार्ट किया था तभी हमने सीखा था कि दो विधियां हैं, एक तो समूह बना करके है, दूसरी क्या है सीधे जो है हम अपनी सर्वसमिका का प्रयोग कर दें या फार्मूले का प्रयोग करके। तो हम यहाँ पर फार्मूले का यूज़ करके करेंगे। यहाँ पर देखिए इनके गुणनखंड हमें निकालना है। पहला प्रश्न लेके चल रहे हैं four x square minus twelve x y plus nine y square. अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको जो है वो किस रूप में लिखेंगे, A square minus two A B plus B square के रूप में लिखेंगे। तो यहाँ पर जो है यहाँ सूत्र भी यहाँ पे आप चाहे तो लिख सकते हैं, A square minus two A B और प्लस बी स्क्वायर बराबर क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ठीक है, ये तो आपको फार्मूला पता है और इसी पर इसी को अप्लाई करना है आपको। यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स का होल स्क्वायर हो गया, ठीक है, फोर एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं प्लस नाइन वाई स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, थ्री वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। ठीक, यहाँ पे प्लस का चिन्ह नहीं, नहीं लगेगा बच्चों, माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह आएगा। अब यहाँ पे माइनस टू ए की वैल्यू क्या है, टू एक्स है और बी की वैल्यू क्या है, थ्री वाई है। अब यहाँ पर देखिए इसको मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व एक्स वाई आ रहा होगा, दो गुणे दो यानी चार, चार तिहाई बारह और एक्स और वाई। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या आ गया हमारे पास में ट्वेल्व एक्स वाई। तो ये जो है हमने इसको A square minus two A B plus B square के रूप में लिख लिया। अब यहाँ पर ये चूंकि ये फार्मूला अप्लाई करने पर ये इसके बराबर होता है तो यहाँ पर लिखेंगे सूत्र के अनुसार या सूत्र, सूत्र अप्लाई करने पर के अनुसार। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जब हम करेंगे, यहाँ देखिए अब यहाँ पर फार्मूला अप्लाई करेंगे तो यहाँ a माइनस बी का होल स्क्वायर, a क्या है आपका यहाँ पर टू एक्स है, माइनस बी क्या है थ्री वाई है और इसका ये हो जाएगा क्या होल स्क्वायर। समझ में आ रहा बच्चों? अब इसको हम दो बार लिख देंगे two x minus three y और यहाँ पर two x minus three y. ये यहाँ पर इसका दिए गए व्यंजक का गुणनखंड हो गया, ये आपका क्या हो गया आंसर हो गया। ठीक, तो इस प्रकार से प्रश्नों को हल करना है। अब यहाँ पर देखिए ये पहला प्रश्न हम हल कर चुके हैं, लगभग सारे प्रश्न आपको बन जाएंगे इसी टाइप के हैं। एक प्रश्न और लेके चल रहे हैं तो कौन सा, ये चौथा देख लेते हैं इसको। चौथा प्रश्न फोर्टी नाइन का forty nine x square minus fifty six x plus sixteen. आइए देखते हैं कैसे हल करेंगे इसे।
तो ये देखिए, ये आपका प्रश्न दिया है। अब यहाँ पर जो है इसके हमें गुणनखंड ज्ञात करने हैं। तो सबसे पहले हम इसे क्या करेंगे, A square minus two A B plus B square के रूप में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमारा फिर बाद में फार्मूला अप्लाई हो जाएगा, जो कि आपको ये सूत्र है। सूत्र बच्चों अच्छे से याद कर लीजिएगा ज़रूर से, अगर फार्मूला याद नहीं है आपको तो आप प्रश्नों को हल नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर लिखा है, तो यहाँ पर देखिए फोर्टी नाइन किसका स्क्वायर है, तो सेवन का स्क्वायर है, सात सत्ता उनचास होता है, तो यहाँ उनचास हो जाएगा, सेवन एक्स का होल स्क्वायर हो गया, इसको हम लिख सकते हैं ए स्क्वायर के रूप में हमने लिख दिया, ठीक है। और यहाँ पर सिक्सटीन देख लेंगे किसका स्क्वायर है, बी स्क्वायर यानी फोर का स्क्वायर है, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा, माइनस लगाएंगे। अब ये माइनस टू ए बी करके देखते हैं तो ये माइनस टू ए बी में अरेंज हो जाएगा। माइनस टू ए की वैल्यू है सेवन एक्स, बी की वैल्यू क्या है आपकी फोर। अब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सात दूनी चौदह हो गया, फोर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी सिक्स, ठीक है, चौदह चौको छप्पन। और यहाँ पे यक्स दिया है तो ये यक्स हो गया। समझ में आ रहा है बच्चों? तो यहाँ पर देख रहे हैं सब इस तरीके से जो है ये आपको हल करना है। इसको ये जो आपका दिया गया है इसको A square minus two A B plus B square के रूप में कन्वर्ट करना है और इसके बाद जो है वो आपको फार्मूला लगा देना है। तो ये पहली विधि हम प्रयोग कर रहे हैं जो कि है आपका सर्वसमिका का प्रयोग करके, ठीक है। तो यहाँ पर सीधे सूत्र के अनुसार लिखेंगे या सूत्र का प्रयोग करने पर, सूत्र का या सर्वसमिका का प्रयोग करने पर आप फार्मूला का यूज भी लिख सकते हैं, सूत्र का प्रयोग करने पर, ठीक है, या सूत्र से, ठीक है। फिर यहाँ पे यहाँ पर देखिए ये क्या हो जाएगा, seven x A minus B का स्क्वायर। ए क्या है आपका सेवन एक्स है, बी क्या है यहाँ पर माइनस हो जाएगा four, seven x minus four का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर जब इसको आप लिखेंगे तो seven x minus four into seven x minus four, ठीक है। घाते दो का मतलब होता है उसी संख्या का आपस में दो बार गुणा। तो यहाँ पर seven x minus four, seven x minus four. तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से जो है हमारे पास में इसका गुणनखंड ज्ञात हो गया। तो इस प्रकार से बच्चों इसके सभी प्रश्न इसी टाइप से करने हैं, आपको समझ में आ गए होंगे। तो ये अभ्यास फाइव डी जो है आज यहीं पर समाप्त हुआ। इसमें आपको पहला और चौथा प्रश्न बता दिया गया है, ठीक है। और आप कोई भी दो और कर लीजिएगा, तो यहाँ पर आप सेकंड नंबर भी कर कर सकते हैं और फिफ्थ कर लीजिएगा, ठीक है। थर्ड तो आसान सा ही दिख रहा है तो उसको छोड़ दीजिएगा। तो यहाँ पर ये दो आपके जो हैं वो क्या हो जाएंगे, होमवर्क के लिए हो गए हैं। तो अभ्यास फाइव डी आज हमारा यहीं पर कंप्लीट हो गया है। आशा है बच्चों आपको समझ में आया होगा। और अगर बच्चों पढ़ाना पसंद आ रहा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बच्चों बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। और बच्चों ये वीडियो क्लासेस फ्री हैं तो आप भी लाभ लीजिए, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका लाभ ले सके। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्लास में।